है कि दो लगातार धनात्मक सम संख्याएँ निकालें जिनके वर्गों का योगफल सौ हो। तो लिखेंगे माना माना पहला या पहली धनात्मक पहली धनात्मक सम संख्या, पहली धनात्मक सम संख्या क्या मानेंगे? तो टू एक्स फिर दूसरी दूसरी धनात्मक दूसरी धनात्मक सम संख्या, दूसरी धनात्मक सम संख्या क्या होगा? तो टू एक्स प्लस में टू टू एक्स प्लस में टू दूसरी धनात्मक सम संख्या हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न से प्रश्न से देखिए क्या कह रहा है कि दो लगातार धनात्मक सम संख्याएँ निकालें जिनके वर्गों का योगफल सौ है। इनके वर्गों का योगफल क्या है? सौ है। तो इसका वर्ग और प्लस में दूसरी वाले का वर्ग का योग जो है वह सौ के बराबर है। तो यहाँ देखो ये हो जाएगा चार एक्स स्क्वायर, यहाँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा दो तो हो जाएगा दो एक्स का स्क्वायर प्लस दो गुना दो एक्स गुना दो और प्लस दो का स्क्वायर, और ये इधर आके माइनस का सौ बराबर में जीरो। तो यहाँ भी चार एक्स स्क्वायर, यहाँ भी चार एक्स स्क्वायर, ये होगा ना, तो हो जाएगा आपका आठ एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ भी आठ एक्स, दो का स्क्वायर चार और माइनस का सौ, तो माइनस का छियानवे बराबर में जीरो। यहाँ से आठ कॉमन हो सकता है ना, तो बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स और यहाँ माइनस का बारह। चलिए जाएगा भाग में, तो बच गया आपका x square plus x minus बारह बराबर जीरो। समीकरण आ गया। अब यहाँ से हम लोग पहले गुणनखंड करके एक्स का मान प्राप्त करते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस में यहाँ पे एक काम करो, यहाँ पे ले लो चार एक्स और माइनस में तीन एक्स, तो घटेगा तो आपका एक्स आ जाएगा और गुना होगा तो इन दोनों के गुणनफल के बराबर रह जाएगा। एक्स कॉमन करेंगे, एक्स प्लस चार माइनस तीन कॉमन करो, एक्स प्लस चार, दोनों ब्रैकेट में एक जैसा आ गया ना, एक्स प्लस चार को कॉमन कर लेंगे तो यहाँ एक्स बचेगा, यहाँ माइनस का तीन। चलिए अलग अलग करो, एक्स प्लस चार बराबर जीरो और एक्स माइनस तीन बराबर में जीरो, तो एक्स का मान माइनस चार और एक्स का मान तीन आया। चूंकि आपकी जो संख्या है वह धनात्मक है, धनात्मक सम संख्या है, तो चूंकि यहाँ लिख सकते हैं चूंकि संख्या धनात्मक है, संख्या धनात्मक है, इसलिए हम लोग x का मान कौन सा लेंगे, तीन। तो यहाँ हो जाएगा पहली पहली धनात्मक धनात्मक सम संख्या, धनात्मक सम संख्या क्या था, टू एक्स ना, यानी कि दो गुना तीन छह आ जाएगा। अच्छा दूसरी दूसरी धनात्मक दूसरी धनात्मक सम संख्या, दूसरी धनात्मक सम संख्या क्या है, टू एक्स प्लस टू ना, यानी कि दो गुना तीन और प्लस में दो, तीन गुना छह दो आठ हो जाएगा, तो छह और आठ यहाँ से आपका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर।